नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC mukhya sevika bharti class 44 है ये, और इस क्लास को स्टार्ट करते हैं आज की क्लास में, और इसमें 100 प्लस क्वेश्चंस को हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। क्लास को आप पूरा ध्यान से सुन लीजिएगा एक बार, बाकी अगर आपको कुछ नोट्स बनाना हो तो आप नोट्स बना सकते हैं। और अभी UPSSSC की तरफ से कनिष्ठ सहायक भर्ती बारह सौ बासठ वैकेंसी का एग्जाम कंडक्ट हुआ है। अगर आपने वो क्वेश्चन पेपर देखा हो तो आपको भी अपनी तैयारी उसी स्तर की रखनी है। कनिष्ठ सहायक की भर्ती ट्वेल्थ मांगा जाता है एलिजिबिलिटी, जबकि आपकी भर्ती में स्नातक लेवल की एलिजिबिलिटी है। अब देखिए होता क्या है, कुछ क्लासेज आपको कहीं से मिल जाती हैं, पेड क्लासेज या बैच। उसमें क्या होता है, जो स्टडी मटेरियल आपको ऑलरेडी पहले से आपके पास है पीडीएफ, जो सारी पीडीएफ हमने हमने ऑलरेडी आप सभी को प्रोवाइड करा रखी हैं, वहीं से कुछ क्वेश्चन उठाए जाते हैं उनके द्वारा, उतने ही प्रश्न आपको करवाए जाते हैं और उसी में पूरा टाइम निकल जाता है। दस बीस परसेंट ही क्वेश्चन आप कर पाते हैं, बाकी क्वेश्चन आप देख ही नहीं पाते हैं। इससे अच्छा है कि आप अपना खुद का स्टडी मटेरियल हो, कोई बुक की पीडीएफ हो, उसका उसको एक बार आप एक बार, दो बार, तीन बार उसको अच्छे से रीड कर लीजिए। उसमें आप देखेंगे लास्ट में क्वेश्चन के बाद लास्ट में आंसर और उसके बाद जो है उसके बारे में पूरा व्याख्या भी दिया गया रहता है। उसी को आप जैसे घटना चक्र की बुक है, यूथ कंपटीशन की बुक है, ये सभी बुक बहुत अच्छी बुक है। बाकी इसके अलावा भी आप जितना पढ़ सकें, जितनी तैयारी कर सकें। और आप सभी के लिए एक सूचना और है कि सितंबर फर्स्ट वीक पूरा आपको नहीं देखना होगा, लगभग सितंबर में आप एक या दो सितंबर तक, दो सितंबर तक आप मान के चलें, ये बिल्कुल मैं लास्ट आपको बता रहा हूँ डेट, इसके पहले पहले ही आपको मेंस एग्जाम फ़ी पेमेंट की लिंक या नोटिस आ जाएगी। लिंक तो आपको ऑलरेडी मिल जाएगा साइट पर, बट अभी आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे अपने अपने भर्ती के लिए। जब नोटिस आ जाएगी उसके बाद ही आप पेमेंट कर पाएंगे। तो ज़्यादा नहीं, आपको तीन चार दिन का वेट करना पड़ सकता है। पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, और हो सकता है कि आपने ये क्वेश्चन पहले कर लिया हो, फिर भी एक बार आप अच्छे से देख लीजिए और आप अपने परखिए अपनी तैयारी को कि कितनी तैयारी आपने अभी तक कंप्लीट की है। और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस सेट नहीं है यूथ में, अगर आप कोशिश करेंगे हम आपके साथ हैं, बाकी विद इन वन वीक पूरा प्रैक्टिस सेट एक बार आपको कंप्लीट करवाएंगे, अगर आपने पहले से पढ़ा हो चाहे ना पढ़ा हो। पहला क्वेश्चन अगर आप यहाँ पर देखेंगे, औपचारिक सामाजिक नियंत्रण के साधन है। अब देखिए एक औपचारिक होता है, दूसरा अनौपचारिक होता है। औपचारिक में अगर आप देखेंगे तो राज्य, राज्य के कानून, कारावास, अदालत, ये सभी चीज़ें आ जाती हैं। अब देखिए इसी प्रश्न को आपसे ऐसे भी पूछ सकता है कि सामाजिक नियंत्रण के अभिकरण में शामिल है। सामाजिक नियंत्रण यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे आपसे प्रश्न में पूछा गया होता अभिकरण में शामिल है। साधन बोले या फिर अभिकरण बोले, प्रश्न सेम होगा, आंसर भी सेम होगा, यानी उसमें कानून, राज्य के कानून, कारावास, ये सभी आ जाएंगे इसके अंतर्गत।
इसके अलावा आपका समाज हो गया, धर्म हो गया, प्रथा हो गया। लेकिन ध्यान दीजिएगा, जब उसमें औपचारिक वर्ड लग जाएगा तो कानून, राज्य, कारावास ये सभी आएंगे। धर्म, समाज, प्रथा को आप उसमें शामिल नहीं करेंगे, क्योंकि हमने आपको पहले ही बताया औपचारिक सामाजिक नियंत्रण के साधन अलग होंगे और अनौपचारिक सामाजिक नियंत्रण के साधन अलग होंगे। यहाँ से एक क्वेश्चन आने के चांस शत प्रतिशत रहेंगे आपके एग्जाम में। उम्मीद करते हैं यहाँ से लगभग तीन चार प्रकार, प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं और आपको क्लियर हो गया होगा सारी चीज़ें। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, इसके बाद निम्न में से कौन समाज में परिवर्तन लाने वाले घटकों में शामिल नहीं है। अच्छा देखिए, कुछ आपको महत्वपूर्ण कथन मिल जाएंगे, किसी के द्वारा कहा गया होगा, वहाँ से एक या दो प्रश्न आने के चांस है। देखिए जहाँ तक हमें लग रहा है वहाँ से ज़्यादा प्रश्न नहीं आने चाहिए, क्योंकि उनका वो निजी कथन है। ज़्यादातर क्वेश्चन जो फैक्ट या फिर जो सिलेबस, सिलेबस ओरिएंटेड टॉपिक रहेंगे वहीं से आपको ज़्यादा क्वेश्चन मिलने की उम्मीद रहेगी। वीडियो को आप बिना स्किप किए पूरा कंप्लीट देखिएगा। आपको जितने प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, इसके अलावा भी कम से कम उतने ही प्रश्न आपको हम और कराएंगे, जो प्रश्न यहाँ पर है नहीं उसके अलावा भी। यहाँ पर मटेरियल की कमी नहीं है, टॉपिक की कमी नहीं है, बस आप कंसंट्रेट होकर के पूरी क्लास को आप सुनिए और वीडियो को आप जितना हो सके आप शेयर कर दीजिएगा। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्न में से कौन समाज, कौन समाज में परिवर्तन लाने वाले घटकों में शामिल नहीं है। समाज में परिवर्तन लाने वाले घटक कुल चार घटक है। सबसे पहले आप इसको याद रखिएगा, इसमें जैविक घटक है, भौगोलिक घटक है, सामाजिक व सांस्कृतिक घटक है और इसके अलावा तकनीकी घटक है। यानी यहाँ पर ऐतिहासिक घटक नहीं होगा। अच्छा, आप लोग समझ पा रहे हैं जैविक घटक जैसे किसी महाद्वीप में रहने वाले वहाँ के लोग कैसे होते हैं, या फिर वहाँ के किस प्रकार का वातावरण है, वहाँ की भौगोलिक स्थितियाँ किस प्रकार की हैं। तकनीकी, तकनीकी भी कहीं ना कहीं रहन सहन समाज के परिवर्तन का आधार बनता है। ये सारी चीज़ें अगर थोड़ा सा व्यवहारिक रूप से देखेंगे तो आपके लिए प्रश्न बहुत आसान बन जाएगा। सामाजिक प्रथाएं, सांस्कृतिक जो प्रथाएं हैं, ये सभी कहीं ना कहीं समाज को, वहाँ की परिस्थितियों को, वहाँ के परिवेश को प्रभावित करते हैं, यानी समाज को बनाते हैं, समाज में परिवर्तन लाते हैं ये सभी चीज़ें। तो यहाँ पर आंसर तो हो जाएगा सेकंड। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन हम आपसे पूछेंगे। जैसे हमने एनीमिया में आपको कई प्रकार बताए हैं, आयरन की कमी से एनीमिया होता है, या फिर विटामिन बी सिक्स की कमी से एनीमिया होता है, या फिर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से भी एनीमिया होता है। लेकिन एक क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछा जाएगा कि डाइजेशन सिस्टम यानी पाचन तंत्र से विटामिन बी ट्वेल्व का अवशोषण नहीं हो पाता है, विटामिन बी ट्वेल्व एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है डाइजेशन के दौरान, तो किस वजह से ऐसा हो सकता है? इसको हम कौन सा एनीमिया का प्रकार बोलेंगे? क्या बोलेंगे इसको हम? Pernicious anaemia. Vitamin B twelve pernicious anaemia से संबंधित है और पर्नीशियस को ही हम बोलेंगे प्रणाशी।
इसको याद रखिएगा, प्रणासी, पर्निशियस इंग्लिश नाम है और प्रणासी इसका हिंदी नाम है, इसको याद रखिएगा आप सभी। इसी तरह से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि शरीर में जल का क्या कार्य होता है। आप सभी जानते हैं कि शरीर का अधिकांश हिस्सा जल या जल के द्वारा बना हुआ है, यानी कि जल किसी न किसी फॉर्म में है हमारे शरीर में। विभिन्न जो मेटाबॉलिज्म क्रियाएं होती है उसमें भी जल भाग लेता है। जल की अपने स्वयं की एक चक्र गति भी होती है, एक साइक्लिक उनका क्रम भी होता है। जितने भी विसर्जन माध्यम होते हैं कहीं ना कहीं उसमें जल की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इतना ही नहीं, शरीर के तापमान नियंत्रण में वह अन्य क्रियाओं में सक्रिय भूमिका निभाता है। यहाँ से भी प्रश्न आपसे इसी तरह से कुछ टॉपिक पर रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि जल के क्या कार्य हैं। एक फैक्ट आप सभी और याद रखिएगा, क्योंकि यह क्वेश्चन पूछा गया अभी हाल ही के किसी एग्जाम में, धनिया की पत्ती होती है तो धनिया की पत्ती में विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। याद रखिएगा, कोई भी फैक्ट अगर आपको लगे कि भूल सकते हैं तो उसको आप कहीं नोट कर सकते हैं। एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि सबसे मीठी शर्करा होती है, वहाँ पर आपको ग्लूकोज, फ्रक्टोज, इसी तरह से दो और आपको सैकराइड्स का नाम लिख देगा। आपसे पूछेगा इसमें सबसे सबसे मीठी प्राकृतिक पूछेगा, क्योंकि आर्टिफिशियल में तो और भी है, सैकरीन है, लेकिन अगर प्राकृतिक में पूछेगा तो सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है? फ्रक्टोज होता है। और फ्रक्टोज किसकी शर्करा होती है? फ्रक्टोज फल की शर्करा होती है। अनाज की शर्करा का नाम माल्टोज होता है। इसी तरह से आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि शरीर में जो मांसपेशियां होती हैं या फिर ऊतक होते हैं उनका निर्माण किनसे होता है? ऊतक हो गया या पेशी हो गई, इनका निर्माण किनसे होता है? प्रोटीन से होता है। आपसे कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन, ये सभी ऑप्शन में दे देगा, प्रोटीन भी ऑप्शन में रहेगा। आपसे पूछेगा क्वेश्चन तो आपको क्या आंसर टिक करना है? प्रोटीन। प्रोटीन क्या होते हैं? एमिनो एसिड्स होते हैं। शरीर को कुल 20 अमीनो अम्ल की आवश्यकता होती है, जिसमें 10 अनिवार्य होते हैं जिनको भोजन से प्राप्त करना होता है, 10 नॉन इसेंशियल होते हैं जो कि शरीर में स्वयं पूर्ति कर लिए जाते हैं। अच्छा, यहाँ पर आप सब लोग एक क्वेश्चन का और आंसर दीजिए, कितना कार्बोहाइड्रेट चाहिए, कितना प्रोटीन चाहिए, ये सभी आप चीज़ें पढ़ लेते हैं, कितना वसा चाहिए शरीर को डेली। लेकिन एक क्वेश्चन आप सभी से छूट जाता है कि शरीर को आयोडीन की कितनी आवश्यकता होती है प्रतिदिन, ये पर डे के हिसाब से पूछ रहे हैं यहाँ पर आपसे, आयोडीन की कितनी आवश्यकता होती है शरीर को प्रतिदिन के हिसाब से, कितनी होती है? लगभग 80 मिलीग्राम। ध्यान दीजिएगा, मिलीग्राम है ये, एक ग्राम में 1000 मिलीग्राम होता है, तो ये 80 मिलीग्राम है। अभी हाल ही में एक योजना चलाई गई है, निक्षय योजना।
क्षय रोग आप सभी जानते हैं, ट्यूबरकुलोसिस, टीबी कई नामों से जाना जाता है, तपेदिक। निक्षय उसी चीज़ का मतलब उससे बचाव के लिए, यानी निक्षय एक पोषण योजना है स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय की, जिसमें जो क्षय रोगी होते हैं, टीबी के रोगी होते हैं, उनको पोषण संबंधी प्रोत्साहन राशि दी जा दी जा रही है। तो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि निक्षय योजना किससे संबंधित है, तो टीबी के जो रोगी हैं उनको पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए इसमें प्रति माह पाँच सौ रुपये देने का प्रावधान किया गया है। पाँच सौ रुपये। एक क्वेश्चन आपको यहाँ से बन सकता है। योजना के बारे में आपको पता रहना चाहिए। वीडियो को आप सभी लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके आप प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा। बिल्कुल जितना हम, हमारी अपनी पूरी कोशिश है कि आपको अधिक से अधिक प्रश्न हमारे क्लास से मिल जाए। बाकी हम आपसे फिर से कहेंगे कि आपके पास घटना चक्र की यूथ की और भी कोई बुक अगर आप वो देख सकते हैं तो ये दो बुक कम से कम आपके पास हो, और इन बुक्स को अगर आपने पहले रीड कर लिया हो एक बार दो बार कम से कम, तो आप कमेंट करके बताइएगा। और जितने भी यहाँ से आप आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहे हैं हम, अगर आपको आंसर पता तो आप कमेंट भी करते चलिए। बाकी यहाँ पे आपको आंसर भी बताएंगे और कुछ क्वेश्चन भी आगे करेंगे हम लोग। हंड्रेड से ऊपर क्वेश्चन करेंगे इस प्रैक्टिस सेट में, जितना हो पाएगा सौ, सवा सौ, डेढ़ सौ तक जितना हो पाएगा उतना क्वेश्चन करेंगे कम से कम टाइम में। एक क्वेश्चन और देख लीजिए, हालांकि बहुत इंपॉर्टेंट नहीं लग रहा था फिर भी देख लीजिए। विश्व जल सप्ताह 2023 एक कार्यक्रम मनाया गया था अभी हाल ही में। एक विश्व जल दिवस होता है 22 मार्च, वो अलग है। एक विश्व जल सप्ताह 2023 में कार्यक्रम मनाया गया था। तो ये कार्यक्रम का मेजबान देश अगर देखेंगे तो स्वीडन है। एक क्वेश्चन हमने आपको अभी जो कराया है प्रोटीन वाला, तो इसमें एक चीज छूट गया था बताना, प्रोटीन के निर्माण में किस तत्व की आवश्यकता पड़ती है? प्रोटीन के निर्माण में किस तत्व की आवश्यकता पड़ती है? तो नाइट्रोजन की। अगर आप देखेंगे कार्बोहाइड्रेट है या फिर वसा है, फैट है, तो इसमें आप देखेंगे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन होते हैं, लेकिन नाइट्रोजन नहीं होता। जब नाइट्रोजन जुड़ जाता है तो ये प्रोटीन बन जाता है। अब यहाँ पर आपको कुछ हम अधिनियम बताने वाले हैं, विवाह एवं परिवार से संबंधित अधिनियम है, इनको आप ध्यान से सुन लीजिए। यहाँ से भी एक क्वेश्चन आने के चांस काफ़ी ज़्यादा रहेंगे। सबसे पहला अधिनियम ध्यान से देखिए, आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। पहला अधिनियम देखिए, सती प्रथा निरोधक अधिनियम, विलियम बेंटिक के शासनकाल में सती प्रथा पर रोक लगी थी। ये अधिनियम कब पारित हुआ था? अठारह सौ उनतीस में, सती प्रथा निरोधक अधिनियम। दूसरा अधिनियम देखिए, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम। सभी के सभी अधिनियम मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। आईएएस का हो, पीसीएस का हो, कोई भी स्टेट का एग्जाम हो।
तो आपको भी इन सभी अधिनियम को एक बार अच्छे से देख लेना है, इनको याद कर लेना है। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, ये अधिनियम कब पारित हुआ था? 1856 में। इस समय गवर्नर था, आपको गवर्नर याद नहीं रखना, बस ऐसे ही बता रहे थे, लॉर्ड कनिंग था। और ये अधिनियम कैसे पारित हुआ था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर, उनके प्रयास से ये अधिनियम पारित हुआ था। बस आपको याद रखना है कि हिंदू विधवा विवाह पुनर्विवाह, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित हुआ था? 1856 ईस्वी में। अगला देख लीजिए, बाल विवाह अवरोध अधिनियम, ये कब आया था? 1970 में आया था, 1970 में, बाल विवाह अवरोध अधिनियम। अगला अधिनियम देखिए, विशेष विवाह अधिनियम, सभी के सभी अपने आप में मोस्ट इंपॉर्टेंट है। विशेष विवाह अधिनियम 1954 में, और इसी के अगले साल आया था हिंदू विवाह अधिनियम 1955, हिंदू विवाह अधिनियम 1955। और इसी के अगले साल आया था हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम, हिंदू, यहाँ पे उत्तराधिकार कर लीजिएगा आप, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम, ये आया था 1956 में, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम। और यहाँ पर एक अधिनियम और देखेंगे, दहेज निरोधक अधिनियम, दहेज निरोधक अधिनियम सबसे पहले ये 1961 में आया था, 1961 में आया था, उसके बाद आगे 1986 में इसको संशोधित भी किया गया था। आप लोगों के सिलेबस में विवाह है, विवाह से संबंधित जितने भी उसमें प्रकार के विवाह होते हैं उनके बारे में आपको जानना है। और एक एक्ट आया था, नेटिव मैरिज एक्ट, ये क्वेश्चन कई बार कई एग्जाम में पूछा गया है। Native marriage act, native marriage act, ये एक्ट कब आया था, ये अधिनियम कब आया था? 1872 में। और ध्यान दीजिएगा 1872 में ही सिविल मैरिज या भारतीय ईसाई विवाह अधिनियम, क्योंकि आप देखेंगे ईसाई धर्म में दो तरह की विवाह देखने को मिलते हैं, एक सिविल मैरिज और दूसरा होता है धार्मिक विवाह। इसी तरह से मुस्लिम में आप देखेंगे चार तरह के विवाह देखने को मिलते हैं मुस्लिम में, और हिंदुओं में कितने तरह के विवाह देखने को मिलते हैं क्या आप लोग बता सकते हैं? आपको कहीं कहीं पर मुस्लिम विवाह में तीन प्रकार बताया जाता होगा, चार प्रकार होते हैं, ध्यान दीजिएगा, अभी हम कराएंगे क्वेश्चन उस पर। अब देखिए एक जनजाति होती है संथाल जनजाति, आप सभी ने नाम सुना होगा। संथाल जनजाति में क्या होता है, जो विधुर यानी ऐसे पुरुष जिनकी पत्नी की मृत्यु हो जाती है, और विधवा ऐसी स्त्री जिनके पति की मृत्यु हो जाती है, तो विधुर और विधवा विवाह प्रचलित है संथाल जनजाति में। तो आपसे क्वेश्चन यहीं से पूछ सकता है कि ये जो प्रथा है किस जनजाति में प्रचलित है। इसी तरह से देखिए एक जनजाति है गारो जनजाति, मेघालय में पाई जाती है गारो, थोड़ा बहुत असम में पाए जाते हैं। इनमें एक विवाह प्रचलित है, इसमें क्या होता है, सास और दामाद का विवाह होता है, सास दामाद का विवाह। और जब विवाह हो जाता है तो जो सास की संपत्ति होती है दामा, दामाद को प्राप्त हो जाता है। गारो जनजाति में यह विवाह प्रचलित है। इसी तरह से आप देखेंगे गोंड जनजाति है, गोंड। इसके अलावा बैगा जनजाति है, बैगा जनजाति है, इसमें दादा और पोती का विवाह प्रचलित है। ठीक है, जनजातियों की अपनी कुछ प्रथाएं होती हैं। ये सभी फैक्ट आप ध्यान से सुनते चलिए, अगर आपको याद हो जाए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस से जिस तरह से अब प्रश्न पूछने लगे हैं, कोई भरोसा नहीं, पता नहीं कौन सा क्वेश्चन कहाँ से उठा के पूछ दें, कुछ भी भरोसा नहीं है यूपी ट्रिपल एस सी का। इसी तरह से देखिए एक जनजाति है खासी जनजाति, ये जनजाति भी आपकी मेघालय में पाई जाती है, मुख्य रूप से खासी जनजाति है, खासी जनजाति शेड्यूल्ड ट्राइब। इसमें एक विवाह प्रचलित है बहिर्विवाह, बहिर्विवाह। अब बहिर्विवाह क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में भी आप सभी जान लीजिए। बहिर्विवाह में क्या होता है कि व्यक्ति अपने समूह के जो सदस्य हैं उससे बाहर उनको विवाह करना होता है, और खासी जनजाति में इस नियम को तोड़ना सख्त मनाही होती है, उसको सर्वनाश के बराबर माना जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि इनके लिए इस प्रथा का कितना महत्व है। अपने समूह में विवाह नहीं कर सकते, बहिर्विवाह होता है खासी जनजाति में। यहाँ पर हम लोग एक कथन देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम नाम लिख लेते हैं जिनका कथन है ई वेस्टरमार्क। अगर आपको पता हो इनका कथन तो बहुत अच्छी बात, अगर आपको ना पता हो तो आप ध्यान से सुन लीजिएगा। विवाह से संबंधित इन्होंने कथन दिया है ई वेस्टरमार्क, ई वेस्टरमार्क। इन्होंने क्या कहा है कि विवाह की जो जड़ें हैं, विवाह की जो जड़ें हैं वो परिवार में है, इन्होंने ये बोला है। और आगे इन्होंने बोला है न कि परिवार की जड़ें विवाह में, न कि परिवार की जड़ें विवाह में, यानी विवाह की जड़ें परिवार में हैं। एक कथन यहाँ पे आप सभी और देख लीजिएगा, बोगार्ट्स नाम इनका है, बोगार्ट्स। देखिए जितना मुझे यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट लग रहा है बस उतना ही आपको यहाँ पर क्वेश्चन करा रहे हैं, बाकी आप अपने से जितना पढ़ पाए उतना पढ़ लीजिएगा, लेकिन जितना आपको यहाँ पर करा रहे हैं इतना आपको अच्छे से देख लेना है। इन्होंने क्या बताया है विवाह के बारे में, विवाह की क्या परिभाषा इन्होंने दी है। इन्होंने विवाह की परिभाषा दी है कि विवाह स्त्री और पुरुष के पारिवारिक जीवन में प्रवेश कराने की संस्था है। विवाह स्त्री और पुरुष के पारिवारिक जीवन में प्रवेश कराने की संस्था है। आप चाहे तो नोट कर नोट कर सकते हैं या फिर आप इसको अच्छे से याद करते चलिए। चलिए अब यहाँ पर वापस से क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक सामाजिक परिवर्तन, घटना चक्र वाली पीडीएफ हम शेयर कर देंगे Telegram पर। Telegram आप सभी के पास होगा, आप सभी लोग उस चैनल से जुड़े होंगे, अगर ना जुड़े हो तो आप जुड़ जाइएगा। लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में आप जाएंगे वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल ऊपर ही दिख जाएगा, हम कमेंट में भी पिन करके डाल देंगे, ठीक है। और ये पीडीएफ भी अगर आपके पास ना हो तो इसको भी हम दोबारा से शेयर कर देंगे, यूथ वाली पीडीएफ।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्न में से कौन एक सामाजिक परिवर्तन के मुख्य स्रोतों में शामिल नहीं है? सामाजिक परिवर्तन के मुख्य स्रोतों में देखेंगे तो खोज, आविष्कार, आंतरिक विभेद या आंतरिक जो परिवर्तन होते हैं, प्रसार हो गया, इन सभी को शामिल किया जाता है। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे संकुचन को शामिल नहीं करते हैं। ठीक है, मुख्य स्रोतों में संकुचन को शामिल नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, घरेलू हिंसा अधिनियम, घरेलू हिंसा के संदर्भ में यहाँ पर पूछा है क्या सही है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर बताएंगे घरेलू हिंसा से बचाव, घरेलू हिंसा से बचाव अधिनियम ये कब आया था, कब पारित हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी के सभी प्रश्न है, 2005 में। ध्यान दीजिएगा, जितने भी अधिनियम हमने आपको अभी बताए हैं थोड़ी देर पहले, जो बताएंगे आगे, सभी को ध्यान से देखते चलिए। घरेलू हिंसा से बचाव अधिनियम 2005 में आया था और इस अधिनियम के संदर्भ में माननीय सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय ने अपने निर्णय में विस्तार से इसके बारे में उन्होंने गाइडलाइंस जारी की है। घरेलू हिंसा के अंतर्गत केवल पति पत्नी को ही शामिल नहीं किया जाता है, या तलाक हो गया तो उसके बाद घरेलू हिंसा नहीं हो सकता है, तलाक के बाद भी घरेलू हिंसा जारी रह सकती है। इतना ही नहीं, बहन है, माँ है, ये रिश्ते भी शामिल होते हैं घरेलू हिंसा के अंतर्गत। ये चीज़ें हम नहीं कह रहे, ये चीज़ें माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने अपने निर्देश में, अपने निर्णय में कहा है कि घरेलू हिंसा तलाक के बाद भी जारी रह सकती है, पति पत्नी तक ही सीमित न होकर के माँ बहन जैसे रिश्ते भी इस घरेलू हिंसा के अंतर्गत उनको भी परिभाषित किया गया है, वे भी इस, इसके शिकार हो सकते हैं, इससे पीड़ित हो सकते हैं। तो अगर आप ध्यान से यहाँ पर देखेंगे, आपसे पूछा है कि क्या सही है घरेलू हिंसा के संदर्भ में, क्या सही है, तो यहाँ पर डी वाला ऑप्शन देखेंगे तो करेक्ट है, तलाकशुदा महिला का पूर्व पति उसे संयुक्त स्वामित्व वाली संपत्ति से बेदखल करने की कोशिश करता है, तो यह भी घरेलू हिंसा होगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए घरेलू हिंसा केवल वैवाहिक संबंधों तक सीमित है, ये गलत है, क्योंकि हमने क्या बताया आपसे, माँ बहन भी इसमें शामिल है। घरेलू संबंध केवल पति पत्नी या विवाह जैसी प्रकृति वाले संबंध तक सीमित है, जी बिल्कुल नहीं। घरेलू हिंसा तलाक के बाद जारी नहीं रह सकती है, घरेलू हिंसा तलाक के बाद भी जारी रह सकती है। ठीक है, यहाँ से भी एक क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। सभी प्रश्न अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतरपीढ़ीय संघर्ष की निम्न परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? अंतरपीढ़ी संघर्ष पूर्णतया संघर्ष न होकर तनाव की दशा से संबंधित होता है। अंतरपीढ़ी संघर्ष है क्या? क्या आप लोग इसको समझ पा रहे हैं? जैसे एक जनरेशन माता पिता है, फिर उनके बच्चे होते हैं, फिर आगे उनके बच्चे होते हैं, तीन पीढ़ी तक अगर हम यहाँ पे मान के चलते हैं तो आप देखते होंगे कि अंतरपीढ़ी संघर्ष देखने को मिल जाता है, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। परिवार में सामंजस्य होना चाहिए, प्रेम होना चाहिए, सबका सम्मान होना चाहिए, बड़े बूढ़ों का सम्मान होना चाहिए। तो यहाँ पर एक परिभाषा दिया गया है इसी चीज़ को लेकर के कि अंतरपीढ़ीय संघर्ष पूर्णतया संघर्ष न होकर तनाव की दशा से संबंधित होता है। जैसे आप देखेंगे ना, स्वतंत्रता हमें चाहिए, हमें कोई रोकने टोकने वाला ना हो, बहुत तरह की चीज़ें होती हैं। तो ये जो परिभाषा है जी एस धुरिये जी के द्वारा दिया गया है। पहला वाला ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, सापेक्ष गरीबी का मापन किस विधि के द्वारा किया जाता है? इसके लिए दो विधियां हैं। अब हम विधि के बारे में आपको विस्तार से नहीं बताएंगे क्योंकि वो चीज़ें आपके काम की नहीं, बस आपको याद रखना है। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, सापेक्ष गरीबी लिखा है। सापेक्ष गरीबी, जैसे भारत में सापेक्ष, भारत में निरपेक्ष गरीबी का, गर, निरपेक्ष विधि से गरीबी का मापन किया जाता है। सापेक्ष विधि यानी ये जो विधियाँ, ये विधियाँ कहाँ पर प्रचलित होती हैं? जो विकसित देश होते हैं, जो ऑलरेडी विकसित हैं, वहाँ पर ये विधियाँ प्रचलन में होती हैं। इसमें ये दोनों ही विधियाँ शामिल की जाती हैं। तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लारेंज वक्र और गिनी गुणांक, ये दोनों ही सापेक्ष गरीबी मापन के विधि हैं। भारत ने अपनी जनसंख्या स्थिरीकरण का लक्ष्य कब तक घोषित किया है? देखिए, पहले यह लक्ष्य 2045 तक था, लेकिन अब यह लक्ष्य 2070 हो गया है। तो इसको आप याद रखिएगा, ऐसा ना हो कि आपने पहले का पढ़ रखा हो तो ये गलत हो जाएगा। 2070 याद रखिएगा इसको। अगला क्वेश्चन देखिए, किस दशक में भारत की जनसंख्या में ऋणात्मक वृद्धि दर देखने को मिला था? और इसी को जनसंख्या में विभाजक रेखा या महान विभाजक रेखा के रूप में भी देखा जाता है। 1911 से 1921 के दौरान इस समय दिक्कत क्या आई थी? इस समय आप देखेंगे तो अकाल, महामारियों का प्रभाव अधिक था, जिससे मृत्यु दर अधिक हो गई थी और जनसंख्या घट गई थी इस दशक में, इन 10 साल में। दशक का मतलब है 10 साल में, ठीक है। तो 1921 को महान विभाजक वर्ष के रूप में भी जाना जाता है। ये प्रश्न भी आप जानते रहिए, क्या पता यूपी ट्रिपल एस सी कहाँ से क्वेश्चन उठा करके दे दें। अगला क्वेश्चन देखिए, लिंगानुपात विषमता से निर्धारित महिला भूमिका से किसका संबंध नहीं है? अगर आप देखेंगे 2011 की जनगणना के अनुसार कितना लिंगानुपात है? भारत का है 943, देश का है 943, उत्तर प्रदेश का है 912, और इसमें भी अगर शिशु लिंगानुपात आपसे पूछा जाएगा तो 902। ये तीनों आप याद रख लीजिए अभी तुरंत। 902 शिशु लिंगानुपात उत्तर प्रदेश का है, 912 लिंगानुपात उत्तर प्रदेश का है और देश का लिंगानुपात 943 है। क्वेश्चन देख लीजिए, लिंगानुपात विषमता से निर्धारित महिला भूमिका से किसका संबंध नहीं है?
अब यहाँ पर देखिए, सिलाई बुनाई करना, खाना पकाना, परोसना, घर की साफ सफाई, ये माना जाता है कि ये कार्य महिलाएं ही करती हैं, पुरुष इन कार्यों को नहीं करते हैं। तो हो गया ना लिंगानुपात विषमता, ये सभी शामिल होंगे। लेकिन अध्ययन अध्यापन में ऐसा कुछ नहीं माना जाता है, ठीक है। अध्ययन अध्यापन में स्त्री हो चाहे पुरुष हो, सभी लोग समान, वहाँ पे कभी ऐसा नहीं माना जाता है कि हाँ स्त्रियाँ अध्ययन अध्यापन नहीं कर सकती हैं। तो ये जो है लिंगानुपात समानता से संबंधित है। यहाँ पर पूछा है विषमता, तो ये तीनों विषमता में शामिल है, लेकिन पूछा है आपसे कि इसमें कौन शामिल नहीं है विषमता वाले में, तो ये शामिल नहीं है, बल्कि ये लिंगानुपात समानता के अंतर्गत आ जाएगा। आपसे प्रश्न ऐसे पूछ सकता है लिंगानुपात समानता के अंतर्गत शामिल इसमें से है, चार ऑप्शन, तो आपको बताना होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, षोडश संस्कार में विवाह किस स्थान पर आता है? षोडश यानी सोलह संस्कार। हिंदू धर्म में आप देखेंगे सोलह संस्कारों का उल्लेख मिलता है। तो इसमें जो विवाह संस्कार है ये कितने नंबर पर आता है? पंद्रहवें नंबर पर आता है। ध्यान दीजिएगा, जैसे सबसे स्टार्टिंग कहाँ से होता है? पहला संस्कार गर्भाधान से, इसके बाद पुंसवन, सीमंतोन्नयन, जात कर्म, नामकरण, इसी तरह से आगे, और पंद्रहवें स्थान पर आता है विवाह संस्कार। इसके बाद सोलहवें सोलहवें नंबर पर आता है अंत्येष्टि, अंतिम संस्कार। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी। हिंदू विवाह की प्रकृति है, हिंदू विवाह की प्रकृति है। हिंदू विवाह अधिनियम आपको याद है या फिर भूल गया? विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में था, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में। याद रखिएगा, भूलिएगा मत आप सभी, ठीक है। तो हिंदू विवाह की प्रकृति है, यहाँ पर सबसे पहले राइट आंसर देख लीजिए, धार्मिक, न कि संविदात्मक, न कि नैतिक, न कि सामाजिक। यानी हिंदू धर्म में विवाह को बहुत ही पवित्र रीति माना जाता है, संस्कार माना जाता है। लेकिन अब हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के आने के बाद से महिलाओं को भी अधिकार प्रदान कर दिया गया है विवाह विच्छेद के लिए, यानी स्त्रियां अब पुरुषों की दास नहीं रही, विवाह जन्मजात का बंधन नहीं रहा। यानी मान लीजिए जैसे किसी की किसी का विवाह हुआ, किसी स्त्री का किसी पुरुष से विवाह हुआ, और वहाँ पर मान लीजिए उनके साथ धोखा हुआ, छल कपट हुआ। पहले क्या था, उसको धार्मिक रीति से देखा जाता था, कुछ भी हो जाए अब आपको उनके साथ ही पूरी ज़िंदगी बितानी है, लेकिन अब ऐसा नहीं है, ठीक है। यानी अब प्रकृति कैसी हो गई है, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 आने के बाद हिंदू विवाह की जो प्रकृति है सामाजिक हो गई है। लेकिन यहाँ पर आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है उसके हिसाब से राइट आंसर यहाँ पर बी होगा। तो सामाजिक और धार्मिक प्रकृति का मतलब आपको समझ में आ गया।
अगला क्वेश्चन देखिए, किसने कहा कि विवाह का बुनियादी आधार परिवार है, न कि परिवार का आधार विवाह है? ये हमने ऑलरेडी करा दिया है और उम्मीद करते हैं कि आप सभी इसका आंसर देंगे। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ई वेस्टरमार्क। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको याद रखिएगा। इनकी एक पुस्तक भी है मानवीय विवाह का इतिहास। इनकी एक पुस्तक भी है मानवीय विवाह का इतिहास, मानवीय विवाह का इतिहास। इन्होंने काफ़ी विस्तार से जो है विवाह के ऊपर उन्होंने अध्ययन किया हुआ है, सभी समाज सभी धर्म। अगला क्वेश्चन देखिएगा इसके बाद, कौन नहीं, ये थर्टीन क्वेश्चन है, किसने कहा कि धर्म, प्रजा यानी संतति और रति आनंद हिंदू विवाह के उद्देश्य माने जाते हैं? के एम कपाड़िया। के एम कपाड़िया के अनुसार धर्म, प्रजा और रति, रति माने आनंद सुख, ये सभी हिंदू विवाह के उद्देश्य माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन मानता है कि विवाह एक विवाह है, रहा है और रहेगा, केवल एक सही है विवाह का प्रकार, ये किसने बोला है? बी मैलिनोवस्की। बी मैलिनोवस्की, यानी एक विवाह है और वही रहा है और वही रहेगा, केवल एक सही विवाह का प्रकार है इसमें। ठीक है, तो ये किसका कथन है? बी मैलिनोवस्की का कथन है। अगला क्वेश्चन देखिए, घरेलू हिंसा, घरेलू हिंसा से बचाव अधिनियम 2005, याद रखिएगा। घरेलू हिंसा के वर्णन के संबंध में निम्न में से कौन सा वक्तव्य सही है? तो घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 में बना है। इसमें घरेलू परिवेश में चाहे पति पत्नी हो, चाहे माँ हो, चाहे बहन हो, पति पत्नी तलाक के बाद भी उसको शामिल किया गया है। ठीक है, ये सभी इसके अंतर्गत शामिल है। और घरेलू परिवेश में किसी व्यक्ति का शारीरिक, लैंगिक, मानसिक तथा मौखिक दुर्व्यवहार शामिल है। किसी भी व्यक्ति का, भाई हो, पिता हो, पति हो, ठीक है, केवल आप पति पत्नी तक मत सोच के रहिएगा, अदरवाइज क्वेश्चन आप गलत कर देंगे। इसमें भाई, पति, पिता सभी आ जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी, घरेलू हिंसा के अंतर्गत घरेलू परिवेश में किसी व्यक्ति का शारीरिक, लैंगिक, मानसिक तथा मौखिक दुर्व्यवहार शामिल है। भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत पत्नी पति के दुर्व्यवहार की शिकायत कर सकती है? अभी आप देखेंगे जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ वैकेंसी में भी एक धारा पूछा गया था मानहानि वाला, चार सौ निन्यानवे उसके लिए धारा है। ये धारा चार सौ निन्यानवे मानहानि का है, पाँच सौ भी उसी से संबंधित है, मतलब मानहानि में जो भी उसमें भुगतान करना होता है पाँच सौ में आ गया, शिकायत करनी हो चार सौ निन्यानवे में। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है पत्नी पति के दुर्व्यवहार की शिकायत किस धारा के अंतर्गत कर सकती है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा धारा चार सौ सत्तानवे। और धारा 497 में एक धारा और भी अगर आप सभी जानते होंगे, ठीक है, आगे क्वेश्चन मिलेगा तो आपको बताएंगे, ये धारा आप याद रखिएगा। हालांकि अब आप देखेंगे कि तो जो पहले सीआरपीसी था या फिर आईपीसी था उसमें बदलाव किया गया है। फिलहाल में आपको जो क्वेश्चन यहाँ पे कराया जा रहा है आप इनको एज it is देखते चलिए। शिशु मृत्यु से संबंधित निम्न में से कौन से कारक हैं? जन्म के समय कम वजन, ये भी कारक है। अस्पताल में प्रसव सुविधा का अभाव, ये भी बड़ा कारण है। गर्भवती माता की पोषण परक स्थिति, ये भी शामिल है। गर्भ निरोधी उपायों का प्रयोग, ये शामिल नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर एक दो तीन ये क्वेश्चन बहुत आसान, इसमें कुछ ऐसा बताने लायक नहीं है, आप सभी क्वेश्चन कर लिए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, जनसंख्या विस्फोट के बारे में पूछा गया है कि जनसंख्या विस्फोट से क्या तात्पर्य है। जनसंख्या विस्फोट में होता क्या है, मृत्यु दर में कमी होती है और जन्म दर और जीवन प्रत्याशा यानी जीने की उम्र में वृद्धि होती है। तो इससे क्या होता है, जनसंख्या में तीव्र वृद्धि होती है। और जब देश आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन और फिर जब छाछठ में, उन्नीस सौ छाछठ में जब आप सभी जानते हैं कि आगे हरित क्रांति आई थी, तो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी का जो दशक है जनसंख्या विस्फोट की अवधि के रूप में जाना जाता है। उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ इक्कीस में जनसंख्या घट गई थी, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी में जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ी थी। अब जो है जनसंख्या धीरे धीरे घट रही है। दो हज़ार एक में जितनी जनसंख्या थी यानी जो वृद्धि दर थी उससे कम हुआ दो हज़ार ग्यारह में, और आगे भी ये दर जो है घटती रहेगी। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी, जन्म तथा मृत्यु दर में अभूतपूर्व परिवर्तन। मृत्यु दर में कमी होना चाहिए, जन्म दर बढ़ना चाहिए और जीवन प्रत्याशा, जीवन प्रत्याशा मतलब होता है लाइफ एक्सपेक्टेंसी यानी जीवन जीने की उम्र, तो जीवन प्रत्याशा भी बढ़ना चाहिए। जैसे मान लीजिए अभी जीने की औसत उम्र सपोज that sixty seven sixty eight है, अभी ये उम्र सेवेंटी फाइव हो जाए तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, जन्म दर तो उसी रफ्तार से बढ़ रही है, मृत्यु दर कम है, तो ऑटोमेटिक जो है जनसंख्या में तीव्र वृद्धि होगी। इसी को जनसंख्या विस्फोट कहा जाता है। महिला स्वयं सिद्धि योजना संबंधित है। महिला स्वयं सिद्धि योजना, यह योजना उन्नीस सौ पंचानवे में प्रारंभ किया गया था और इस योजना में महिलाओं का सामाजिक आर्थिक सशक्तिकरण करना था। सामाजिक भी है और आर्थिक भी है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में महिलाओं को सशक्त बनाने हेतु महिला नीति कब बनाई गई थी? दो हज़ार एक में महिला नीति। ठीक है, महिला नीति कब बनाई गई थी सबसे पहले? दो हज़ार एक में। निम्न में से दलित नारीवाद के क्षेत्र में किसका योगदान है? दलित नारीवाद, शर्मिला रेगे, सी वाला ऑप्शन आप याद रखिएगा, शर्मिला रेगे। 1990 के दशक में स्वायत्त दलित महिला संगठन यानी स्वतंत्र एक दलित महिला संगठन के दावे ने नारीवादी आंदोलन के जो अन्य प्रकार की राजनीति थी या जो अन्य प्रकार के समाज में मानक हैं उनका विरोध किया गया, उनको चुनौती दी गई। निम्न में से कौन उत्पीड़न विहीन अपराध है? 22, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ये अर्थ के लिए यहाँ पे लिखा है उत्पीड़न विहीन अपराध, ये अर्थ के लिए यानी पैसे के लिए, आजीविका के लिए, आप जो भी उसको आप जैसे भी आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं उस तरह से ये एक प्रवृत्ति होती है यौन संबंध स्थापित करना, जिसको वेश्यावृत्ति कहा जाता है। तो यह एक उत्पीड़न विहीन अपराध है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 23, निर्धनता की परिभाषा सामान्यतः दो पद्धतियों से की जाती है, निम्न में से सही उत्तर का चयन करें। निर्धनता की परिभाषा दो पद्धतियों से की जाती है, यानी ऐसी दशा जिसमें सामान्यतः भौतिक किंतु कभी-कभी सांस्कृतिक संसाधनों का भी अभाव होता है, उसको हम गरीबी कहते हैं। यानी व्यक्ति अगर अपनी मूलभूत आवश्यकताएं भी पूरी न कर पाए तो गरीबी के अंतर्गत आ जाएगा। और हमने आपको थोड़ी देर पहले क्या बताया, गरीबी का मापन दो तरीके से करते हैं, निरपेक्ष और सापेक्ष। भारत में निरपेक्ष मापन विधि प्रचलित है, सापेक्ष विधि में लॉरेंज वक्र और गिनी गुणांक। अभी हम लोगों ने एक क्वेश्चन किया, याद आया आप सभी को, ये विकसित देशों में प्रचलित है, जहाँ पे अमीर लोग हैं, अमीर देश है, वहाँ पे ये प्रचलित है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 24, निम्न में से कौन भारत में निर्धनता का कारण है? तो यहाँ पर देखिए ये सभी कारण हैं, प्राकृतिक संसाधनों की कमी, प्राकृतिक विपत्तियां, कृषि का पिछड़ापन। तो यहाँ पर डी वाला राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से सर्वप्रथम सामाजिक नियंत्रण शब्द का प्रयोग किसने किया? सामाजिक नियंत्रण शब्द का प्रयोग सबसे पहले ई ए रास के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में सामाजिक नियंत्रण का औपचारिक अभिकरण कौन है? ध्यान दीजिएगा, औपचारिक अभिकरण, हम लोगों ने एक पढ़ा था क्वेश्चन, केवल अभिकरण, औपचारिक साधन और अनौपचारिक साधन। तो औपचारिक साधन आपसे पूछा गया है। राज्य, अब ध्यान दीजिएगा, राज्य हो गया, कानून हो गया, ये सभी औपचारिक में आ जाएंगे। समाज है, प्रथा है, धर्म है, परंपराएं हैं, जनरीतियां हैं, सामाजिक भय है, ये सभी अनौपचारिक में आ जाएंगे। याद रखिएगा, यहाँ से एक क्वेश्चन आने के चांस काफ़ी ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि ये पूरी तरह से आपके कार्य क्षेत्र से संबंधित है। बहुत अच्छे से समझ लीजिए आप।
आपको कोई भी डाउट लगे आप कमेंट करिएगा, हम उस चीज़ को फिर से एक्सप्लेन करेंगे। सामाजिक डार्विनवाद में निम्न में से कौन विश्वास करता था? सामाजिक डार्विनवाद, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा उत्विकासवादी, बी वाला। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सामाजिक परिवर्तन का अवरोधक नहीं है? आर्थिक लागत ये है, निहित स्वार्थ, जड़ता यानी कार्य करने में आलस्य करना या फिर कार्य करने की कुशलता का अभाव, ये सभी हैं अवरोधक। लेकिन आर्थिक प्रतिस्पर्धा से सामाजिक परिवर्तन होता है, समाज का विकास होता है, रहन सहन जीने का स्तर उच्च होता है, तो ये अवरोधक नहीं बल्कि ये सहायता करेगा। लेकिन ये बाकी तीनों क्या है, अवरोधक हैं। आपसे पूछा गया अवरोधक नहीं है, तो यहाँ पर बी हो जाएगा राइट आंसर। उन्नीसवीं सदी के दौरान समाजशास्त्रीय चिंतन में किस अवधारणा का प्रभुत्व था? उन्नीसवीं सदी, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी, उद्विकास। सदी का मतलब हो गया सौ साल, दशक में दस साल होता है। अभी जैसे आप देखेंगे इक्कीसवीं सदी चल रही है, मतलब दो हज़ार से आप आगे बढ़ रहे हैं, दो हज़ार एक, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन, ठीक है, इक्कीस सौ तक, ये इक्कीसवीं सदी हो गई। इसी तरह उन्नीस सौ से एक हज़ार नौ सौ से और दो हज़ार के बीच में ये जो समय काल रहा होगा, उन्नीस सौ एक, उन्नीस सौ दो, उन्नीस सौ तीन, उन्नीस सौ चार, यानी देश की आज़ादी से पहले, फिर देश की आज़ादी के बाद और दो हज़ार तक, ये पूरा आपका उन्नीसवीं सदी में आ जाएगा। ठीक है, सॉरी गलत हो गया, यहाँ पर एक बार फिर से देख लीजिएगा इसको, अट्ठारह सौ से लेकर के अट्ठारह सौ से लेकर के उन्नीस, उन्नीस सौ तक, ठीक है, ये उन्नीसवीं सदी हो जाएगा। तो समाजशास्त्रीय चिंतन में उद्विकास अवधारणा का प्रभुत्व था। ग्लोब्यूमिन शरीर के लिए आवश्यक है क्योंकि इसमें अनेक बीमारियों से शरीर को बचाने के लिए एंटीबॉडीज पाए जाते हैं। आप सभी जानते हैं कि शरीर में स्वतः प्रतिरोधक प्रतिरोधक क्षमता होती है, एंटीजन होते हैं और वे क्या करते हैं, एंटीबॉडी को उत्पन्न करते हैं जो शरीर को बीमारियों से रक्षा प्रदान करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए थर्टी वन, कार्बोलिक अम्ल का पान करने पर रोगी को निम्न में से क्या कराना चाहिए? वमन नहीं कराना चाहिए तथा चूने के पानी अंडे की सफेदी पिलानी चाहिए। फेमुलस शब्द का क्या अर्थ है? थर्टी टू, फेमुलस शब्द का क्या अर्थ है? सेवक। एक व्यक्ति अपने जीवन साथी का चुनाव अपने ही समूह में करता है तो उसे कहते हैं, ये किस प्रकार का विवाह है? बहुत आसान सा क्वेश्चन है, अंतर्विवाह। अपने समूह में, और जब अपने समूह से बाहर करते हैं तो उसको बोलते हैं बहिर्विवाह।
हमने बताया था खासो जनजाति में बहु बहु बहिर्विवाह प्रचलित है, वहां पर अंतर विवाह नहीं कर सकते। जीवन चक्र की किस अवस्था में साधनों की मांग बढ़ जाती है? विस्तार अवस्था में। यह कथन किसका है? संयुक्त परिवार में दाम्पत्य प्रेम के विकास का अवसर कम प्राप्त होता है। दाम्पत्य प्रेम के विकास का अवसर कम प्राप्त होता है, यह कथन किसका है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। विवाह अधिनियम वर्ष में विवाह योग्य लड़की की उम्र 18 वर्ष रखी गई है। तो विवाह अधिनियम 1955 में, हिंदू विवाह अधिनियम, एक तो विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में आया था, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में। इसमें लड़की की न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और लड़के की 21 वर्ष होनी चाहिए विवाह के लिए, इससे कम उम्र में विवाह नहीं होना चाहिए। निम्न में से कौन एकाकी परिवार का लाभ नहीं है? अक्सर क्वेश्चन में ये नहीं जो है इसको लोग देखना भूल जाते हैं, छूट जाता है, जल्दी जल्दी में क्वेश्चन पढ़ते हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी वाला। बाकी अगर आप देखेंगे एकाकी परिवार का लाभ के अंतर्गत क्या क्या हो जाएंगे, तो उच्च जीवन स्तर, व्यक्तिगत विकास का अवसर, आत्मनिर्भरता, लेकिन सामाजिक सुरक्षा ये संयुक्त परिवार में ही आपको मिल पाएगा, ना कि एकाकी परिवार में। तो एकाकी परिवार का ये नुकसान है। अगला क्वेश्चन देखिए, उस विटामिन का नाम बताएं जिसकी कमी के कारण अत्यधिक खून बहने लगता है। विटामिन के, इसका नाम क्या है? फिलोक्विनोन। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या हो जाएगा? रेटिनॉल। विटामिन सी का एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन बी में विटामिन बी समूह आ जाते हैं, जैसे बी वन हो गया थायमीन, बी टू हो गया, बी थ्री हो गया नियासिन, बी फोर हो गया, बी फाइव हो गया पेंटोथेनिक एसिड, बी सिक्स हो गया पैराडॉक्सिन, बी सेवन हो गया बायोटीन, बी नाइन हो गया फॉर्मिक अम्ल, बी ट्वेल्व हो गया साइनोकोबालामिन। जैसे हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं ऐसे आपको भी याद रहना चाहिए। अगर आपको सिलेक्शन पाना है mukhya sevika की भर्ती में 2800 ग्रेड पे की जॉब पानी है, लगभग 45,000 से ऊपर अगर आपको प्रति महीने अगर आपको वेतन चाहिए तो आपको इसी तरह से तैयारी आपकी अच्छी होनी चाहिए। पूछे यूपी ट्रिपल एस से कहाँ से क्वेश्चन पूछेंगे, कहीं से भी पूछे। विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? स्कर्वी। विटामिन के की कमी से कौन सी बीमारी होती है? वही जो रक्त का थक्का नहीं जमता है। विटामिन ए की कमी से कौन सी बीमारी होती है? वृद्धि विकास कम होता है। और इसके अलावा जीरोप्थैल्मिया, और इसके अलावा रतौंधी की बीमारी हो जाती है।
अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा तीव्र जठरांत्र संबंधी संक्रमण गैस्ट्रोइंटेस्टिनल इन्फेक्शन पैदा करने वाला एक जल जनित रोग है? 39 हैजा, इसी को अंग्रेजी में बोलते हैं कालरा। विब्रियो कालेरी से ये बीमारी फैलती है, बैक्टीरिया जन्य ये बीमारी है, जीवाणु से, जीवाणु से, विषाणु से या वायरस से और प्रोटोजोआ से, जैसे मलेरिया प्रोटोजोआ से होता है। कुछ बीमारियां फफूंदी से होती हैं, फाइलेरिया जैसे हो गया, आपको याद रखना है ये सभी, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हैजा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्मॉल पॉक्स, बड़ी माता, एक छोटी माता होती है, एक बड़ी माता। स्मॉल पॉक्स के टीके का आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड जेनर, ठीक है। चेचक के टीके, टीके का आविष्कार एडवर्ड जेनर। प्रतिरक्षा तंत्र का नहीं, सॉरी, जीवाणु विज्ञान का जनक इनको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, हेपेटाइटिस ए किसके कारण होता है? हेपेटाइटिस ए यकृत की बीमारी है, किसके कारण होता है? तो ये विषाणुजन्य रोग है। एक बार हमने एक क्वेश्चन पूछा था आप सभी से कि हेपेटाइटिस में कितने प्रकार होते हैं और कौन सा प्रकार इसमें सर्वाधिक घातक होता है, आप कमेंट करके बताइएगा। फिर से आप सभी के लिए क्वेश्चन है, डॉपलर द्वारा गर्भस्थ शिशु के हृदय की प्रथम ध्वनि को कब सुना जा सकता है? आठ से दस सप्ताह पर, आठ से दस सप्ताह पर। मनुष्य की सामान्य गर्भ की अवधि होती है, बहुत आसान सा प्रश्न है, दो सौ अस्सी दिन। एक गर्भवती महिला के निम्नलिखित में से किस मूल्यांकन परिणाम से पता चलता है कि वह प्रसव के दूसरे चरण में है? गर्भाशय ग्रीवा पूरी तरह से फैली हुई है, बी ऑप्शन। 45 देखिए, एक क्रिया जिसमें गर्भनाल की नसें प्लेसेंटल मेम्ब्रेन से गुजर जाती हैं और पूरे गर्भाशय ग्रीवा में और छोर तक पड़ी रहती हैं, वह कहलाती है वासा प्रीविया। क्वेश्चन आप ध्यान से देख लीजिएगा, जिसमें गर्भनाल की नसें प्लेसेंटल मेम्ब्रेन से गुजर जाती हैं, आर पार चली जाती हैं और पूरे गर्भाशय ग्रीवा में और छोर तक पड़ी रहती है, एक सिरे से दूसरे सिरे तक, तो ये इसको बोलते हैं वासा प्रीविया। इनमें से क्या योनि क्षरण का लक्षण नहीं है? 46 योनि क्षरण, तो पहला वाला लक्षण होता है योनि कैनाल की लंबाई या फिर स्नेहक में कमी या फिर मूत्र असंयम, लेकिन योनि की दीवारों का पतला होना ये लक्षण नहीं है।
ठीक है, बाकी जो लक्षण है इनको आप याद रखिएगा। तो यहाँ पर प्रश्न के लिए पूछा लक्षण नहीं है योनि चरण का, तो यहाँ पर बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, गर्भावस्था के दौरान अत्यधिक उल्टी के कारण मां की सेहत बिगड़ने को कहा जाता है। गर्भावस्था के दौरान अत्यधिक उल्टी के कारण मां की अगर सेहत बिगड़ती है तो उसको क्या बोला जाएगा? Hyperemesis gravidarum, hyperemesis gravidarum, C वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा टीकाकरण त्वचीय मार्ग में दिया जाता है? वैक्सीनेशन या फिर टीकाकरण, अगर आप देखेंगे अभी जो वैक्सीनेशन के लिए जो भी गाइडलाइंस आती हैं, कौन सा टीका कब लगना है, कौन सा टीका बाएं हाथ में, कौन सा टीका दाएं हाथ में, कौन सा टीका पैर की जांघ में बच्चे के लगना है, सारी उसमें डिटेल चीज़ें दी जाती हैं। कुछ ओरल होती हैं, ठीक है, आईबी, तो उसका एक शेड्यूल हम आप Telegram चैनल में शेयर कर देंगे, आप उसे देख लीजिएगा। हमारे पास है, उसकी इमेज है, पीडीएफ भी उसकी है, आप उसे देख लीजिएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बीसीजी, बाएं हाथ में दिया जाता है टीका जन्म के तुरंत बाद, लेफ्ट हैंड में और जन्म के तुरंत बाद। अगला क्वेश्चन देखिए, फ्रायड की साइकोसेक्सुअल थ्योरी की प्रथम अवस्था है। फ्रायड एक मनोवैज्ञानिक है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ओरल अवस्था। साइकोसेक्सुअल थ्योरी की प्रथम अवस्था है ओरल अवस्था, मौखिक। मनोवैज्ञानिक जिसने संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया है, जीन पियाजे। अब इनका नाम तो आप सभी लोग जानते होंगे, जीन पियाजे। इन्होंने चार अवस्था बता रखी हैं, जीरो से दो वर्ष, दो से कितने साल है, कमेंट करके बताइए आप सभी। चार अवस्थाएं हैं, संवेदी पेशी से स्टार्ट करेंगे, तीन अवस्थाएं बाकी, तीन आप बताइए आप लोग, ठीक है। आप लोगों के लिए होमवर्क है, कुछ आप भी बताइए। तो यहाँ पर नियर अराउंड हंड्रेड क्वेश्चंस आपके कंप्लीट हो चुके हैं। पचास क्वेश्चन आपको यहाँ से करा दिया हमने, पचास क्वेश्चन हमने आपको और करा दिया था। कुछ क्वेश्चन यहाँ पे हम और देखेंगे। निम्न में से कौन किशोरावस्था का विकासात्मक कार्य नहीं है? किशोरावस्था का विकासात्मक कार्य स्टेनले हॉल एक मनोवैज्ञानिक है, स्टेनले हॉल है। इन्होंने कहा था किशोरावस्था को कि तूफान और संघर्ष की अवस्था है। बच्चे इस समय विरोध करते हैं, अगर उनको रोक टोक करते हैं तो। विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण, ये सभी लक्षण होते हैं किशोरावस्था में। बाल अवस्था कब से कब तक होती है, किशोरावस्था कब से कब तक होती है, आप कमेंट करके बताइए। तो अगर आप देखेंगे व्यवसाय का चयन ये किशोरावस्था का विकासात्मक कार्य है, उस समय ये लक्षण प्रदर्शित होते हैं। आत्म पहचान का विकास, उस, उस समय अगर आप कुछ बोल देंगे बच्चे को तो उसके आत्मसम्मान को ठेस बहुत जल्दी पहुंचेगी। शारीरिक परिवर्तनों को स्वीकार करना, शारीरिक परिवर्तन होते हैं, मेल हो फीमेल हो, ठीक है, लड़की हो लड़का हो, दोनों में ही शारीरिक परिवर्तन उस समय होने लगते हैं।
वस्तु स्थिरण प्राप्त करना ये बाल्यावस्था का लक्षण है। अब बाल्यावस्था में किस बाल्यावस्था में, पूर्व बाल्यावस्था या फिर उत्तर बाल्यावस्था, ये आप बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कई क्वेश्चन आपके लिए हो गए, तो याद रखिएगा कौन कौन से क्वेश्चन हमने आपसे पूछे हैं और सभी को आपको एक ही कमेंट के अंतर्गत आपको रिप्लाई करना है। तो यहाँ पर बी हो जाएगा राइट आंसर प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रारंभिक बाल्यावस्था का समय काल है, ये क्वेश्चन अभी आपसे पूछ ही रहे थे। दो से छः वर्ष, दो से लेकर के छः वर्ष तक और छः से लेकर के बारह वर्ष तक उत्तर बाल्यावस्था। जन्म के समय शिशु के सिर की लंबाई पूरे शरीर की लंबाई की कितनी होती है? एक आप सभी जानते होंगे बॉडी मास इंडेक्स, ठीक है, कितना होना चाहिए, इसका फुल फॉर्म भी पूछ सकता है एग्जाम में। 53 क्वेश्चन का आंसर दीजिए आप सभी, तिरपन का। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए, एक चौथाई। जन्म के समय शिशु के सिर की लंबाई पूरे शरीर की लंबाई की एक चौथाई होनी चाहिए। 54 जिन स्कूलों में सामान्य बच्चों के साथ विकासात्मक चुनौतियों वाले बच्चों का दाखिला लिया जाता है उन्हें कौन सा स्कूल कहा जाता है? विकासात्मक चुनौती का मतलब हो गया कि जो बच्चे पूरी तरह से सामान्य बच्चों की तरह नहीं होते हैं, लेकिन उनको भी उन बच्चों के साथ, सामान्य बच्चों के साथ शामिल किया जाता है, अध्ययन के लिए उनका भी प्रवेश होता है, तो उन स्कूलों को, उन विद्यालयों को क्या कहा जाएगा? संपूर्ण स्कूल, संपूर्ण स्कूल। नवजात शिशु के संवेग हैं, इमोशंस, भावनाएं। 55 का राइट आंसर कीजिए आप लोग। भय, क्रोध, प्रेम, नवजात शिशु इन सभी चीज़ों को अनुभव करता है। ईर्ष्या से मतलब नहीं है, ठीक है। लड़कों की वार्षिकी ऊंचाई वृद्धि कितने सेंटीमीटर से कितनी सेंटीमीटर, कितनी सेंटीमीटर होती है? यानी वार्षिक में, वर्ष में ऊंचाई में जो वृद्धि कितनी होती है लगभग आपको बताना है, कितनी सेंटीमीटर से कितनी सेंटीमीटर तक। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए, पाँच से छः सेंटीमीटर। निम्न में से कौन विकास का नियम नहीं है? यानी एक नियम नहीं होगा, बाकी जो तीन ऑप्शन होंगे वो विकास का नियम होंगे। तो आपको विकास का नियम यहाँ से देख लेना है अच्छे से। 57 विकास अवस्थाओं की ओर अग्रसर होता है, यह विकास के नियम के अंतर्गत शामिल है। विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। विकास एक निश्चित क्रम से होता है, जबकि यहाँ पर क्या लिखा है, विकास निश्चित क्रम से नहीं होता है, ये गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर पूछा है कि कौन सा नियम नहीं है, तो यहाँ पर राइट आंसर तो सी होगा प्रश्न के हिसाब से। लेकिन विकास के नियम के अंतर्गत विकास एक निश्चित क्रम से होता है और विकास के प्रतिमानों की भविष्यवाणी की जा सकती है, ठीक है। तो ये चार नियम आप सभी को पता चल गए। अगला क्वेश्चन देखिए, मिल्क शेक उदाहरण है। मिल्क शेक, बनाना शेक है, एप्पल शेक है।
तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पूर्ण स्वच्छ आहार, बी वाला, पूर्ण स्वच्छ आहार। कमेलिया नामक वृक्ष की पत्तियों को सुखाकर बनाई जाती है। कमेलिया एक वृक्ष है, इसकी पत्तियों को सुखाकर के क्या बनाया जाता है इससे? चाय। अगला क्वेश्चन देखिए, अनाज की पिसाई से, चमकाने से और परिष्करण करने से, यानी पॉलिश कर दी जाए, इसको आप पॉलिश कह लीजिए, सीधे सीधे पॉलिश कर दी जाए तो किस विटामिन की कमी हो जाएगी? विटामिन बी वन की कमी हो जाएगी। बी वन यानी थायमीन, ठीक है, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम है। और कौन सा रोग हो जाएगा? रोग का नाम भी पता होना चाहिए, तो बेरी बेरी नामक रोग हो जाएगा विटामिन बी वन की कमी से, यानी पॉलिश किया हुआ चावल खाने से या फिर अनाज की पिसाई चमक चमकाने और परिष्करण करने से अगर उस अनाज को खाते हैं तो बेरी बेरी नामक रोग होने की संभावना रहेगी, यानी विटामिन बी वन की कमी हो जाएगी। तो यहाँ पर विटामिन बी वन है नहीं तो बी यहाँ पर है, तो बी ही हम राइट आंसर करेंगे। आपसे थायमिन भी ऑप्शन में दे सकता है, यानी सभी के रासायनिक नाम भी आपको ऑप्शन में दे सकता है। सब्जियों के रेशे छूने में कैसे होते हैं? ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद हम लोग बाकी की क्वेश्चन अगले सेशन में करेंगे क्योंकि यहाँ पर वीडियो लंबा हो रहा है। और उम्मीद करेंगे कि आपने वीडियो पूरा कंप्लीट सुना होगा, वीडियो को आप सभी ने शेयर कर दिया होगा, आप सभी ने लाइक कर दिया होगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। पहले के जो भी क्लासेज आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख लीजिएगा। पीडीएफ आपको Telegram चैनल में दे देंगे, जो कुछ भी आपके स्टडी मटेरियल से संबंधित चीज़ें रहेंगी। और Telegram चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट में पिन करके दिया गया है, आप वहां से डायरेक्टली Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। 61 का आंसर करिए आप सभी। सब्जियों के रेशे छूने में ठंडे होते हैं, ठंडे होते हैं। ठीक है, तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।